दोस्तों, आज के समय सबसे बड़ा इशू है पर्सनैलिटी का। हर इंसान चाहता है कि उसकी पर्सनैलिटी बने, उसके गाल अच्छी तरीके से फूले हों या उसका शरीर सही तरीके से भरा हुआ हो, वज़न सही हो। ऐसे तो बहुत सारे लोग इससे परेशान हैं कि उनमें मोटा हैं, पतला होना चाहते हैं, लेकिन देखा जाए तो मोटा होना आसान है बाकायदा पतले होने से। अगर कोई व्यक्ति मोटे होने से पतला होना चाहता है तो वो इतना आसान नहीं होता जितना कि पतला होकर आदमी मोटा हो सकता है। तो आसान टिप्स, फ्री की चीज़ें यहाँ आपको मिलने वाली हैं इस वीडियो में, तो ध्यान से देखिएगा और इस वीडियो को लोगों तक शेयर ज़रूर कीजिएगा जिससे उनको भी इस चीज़ का लाभ मिल सके। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्यों नहीं बनता है शरीर, क्यों नहीं फूलते हैं आपके गाल। वजह सिर्फ एक ही है, सही पाचन नहीं होना। अब बहुत सारे लोग ये भी सोचते होंगे कि हम खाना भी बहुत खाते हैं, हमारा सही डाइजेशन है, फ्रेश भी बहुत होते हैं, दिन में चार बार पांच बार खाना खा रहे हैं, फिर भी क्यों नहीं लग रहा। दोस्तों, इसके पीछे भी कुछ वजह होती हैं। इसके पीछे हमारे आमाशय में जो अग्नि होती है उसकी, कई बार ये अग्नि इतनी तीव्र हो जाती है कि वो आपको भूख इतनी लगती है कि जिसकी कोई अति नहीं है, आप खूब खाते हो लेकिन वो भस्मक अग्नि बन जाती है, यानी कि जो भी खाया वो भस्म हो रहा है, शरीर को नहीं लगता है। तो इसके लिए हमारे डाइजेशन सिस्टम का सही होना बहुत ज़रूरी है। इसका अर्थ ये नहीं है डाइजेशन का आपको भूख कम लग रही हो, ज़्यादा लग रही हो, नहीं, आप बहुत खा रहे हो तो भी ज़रूरी नहीं है कि आपका डाइजेशन सिस्टम सही है। वो आपकी अग्नि है, वो आपके जो खाने को भस्म कर देती है, राख बना देती है, कहने का अर्थ यही है। और वो उस वजह से आपके शरीर में कुछ खान पीन नहीं लगती है। कुछ ऐसी टिप्स है इस वीडियो में, मैंने बहुत सारे वीडियो में बोला है, लेकिन उसमें जो मैंने यूज करने के लिए आपको बताए हैं उससे पहले कभी भी आपके पाचन के बारे में नहीं बताए। तो आज इस वीडियो में हम पाचन के बारे में बात करेंगे। अगर आप बहुत खाते हैं और फिर भी नहीं लग रहा है, और आप कम खाते हैं और आपको भूख नहीं लगती है, या आपको अन्य इसी प्रॉब्लम की समस्या आ रही है, कब्जी होना, तो ये वीडियो आपके बहुत काम की है। ये चीज़ आपके डाइजेशन, ऐसे डाइजेशन को सही करेगी जो वो आपको खुद को नहीं पता कि वो ख़राब है। तो इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और खाना क्या, हर चीज़ आप खाओगे वो लगेगा आपको मुफ्त में। हर चीज़, चाहे रोटी खाओगे चाहे कुछ भी खाओगे, वो चीज़ आपको लगेगी। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। दोस्तों, मैं हर वीडियो में एक बात ज़रूर कहता हूँ कि अगर आप अपने सेहत को बनाना चाहते हैं तो किशमिश बहुत बड़ा रोल निभाती है आपके डाइजेशन सिस्टम को बेटर बनाने में।
अगर रात को 15-20 किशमिश और आप भिगो कर सुबह खाली पेट खाते हैं तो जो ये आपकी भस्मक अग्नि होती है, बहुत सारे लोगों में बहुत खाने के बाद ही नहीं लगना, या डाइजेशन सिस्टम सही नहीं रहना, खाना नहीं लगना, भूख नहीं लगना, या ज़्यादा कब्जी रहना, उसमें बहुत काम करती है। पूरे परिवार को खिला सकते हैं आप ये चीज़। बाकी इसके साथ आप विस्तिंदक वटी होती है वो ले सकते हैं रोज़ाना, लेकिन यहाँ बतानी गलत होती है, गवर्नमेंट ने मना किया है कि आप वीडियोज़ में ऐसी दवाई नहीं बता सकते। ओके, तो वो चीज़ है। तो मेरी तरफ से मैं आपको ये कहूँगा कि आप ये चीज़ लीजिए, और साथ में अगर आपको फास्ट ग्रोइंग वज़न बढ़ाना है तो सोयाबीन के दानों का यूज कर सकते हैं, लेकिन वो पुरुषों के लिए थोड़ा सा सेक्सुअल प्रॉब्लम में काम नहीं आता है। याद रखिए, जो सेक्सुअल प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है पुरुषों में, वज़न बढ़ाएगा अच्छा खासा, 3-4 चम्मच खाइए दिन में दाने, वज़न अच्छा बढ़ेगा, रोज़ खाइए खाली पेट। और आप जो बहुत सारे लोग कहते हैं कि दूध और केला खाएं उससे कुछ होगा, बिल्कुल होगा। केला और दूध अलग अलग खाओगे पियोगे तो कुछ नहीं होगा। अगर दोनों का साथ में मिश्रण करके यूज करोगे, यानी कि आप उसका सेक बना रहे हो केले का और दूध का, और उसमें कुछ बादाम डाल लिया, किशमिश डाल ली, या आपने जो मिश्री आती है, ताली मिश्री कहते हैं, रॉक शुगर कहते हैं जिनको, वो आपने शुगर की जगह उसमें यूज किया है, तो बहुत अच्छे आपको इसमें पर्सनैलिटी बनाने में रिजल्ट मिलेंगे। और साथ में सबसे बढ़िया है इसको जिम करने वाले लोग यूज कर सकते हैं बिना साइड इफेक्ट के। ओके, तो ये वीडियो लोगों तक शेयर कीजिएगा जिनको पता चले कि उनकी पर्सनैलिटी क्यों नहीं बन पा रही है, उनको पता चले कि उसका वजन क्यों नहीं बढ़ पा रहा है, उनके जो भस्मक अग्नि है उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है 90% लोग। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करके जरूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।